हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कोन का Surface Area और वॉल्यूम निकालना सीखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कोन के कौन-कौन से फॉर्मूले हैं Surface Area और वॉल्यूम से रिलेटेड। तो हमारे पास यहाँ पर एक कोन दिया हुआ है जिसका रेडियस को हमने आर से डिनोट करा है, हाइट को एच से और slant हाइट को एल से। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं इसका कर्व्ड Surface Area. जिसका कर्व्ड Surface Area होता है, कर्व्ड Surface Area वो होता है पाई आर एल। ठीक है, एल क्या है, slant हाइट है, तो इसका कर्व्ड Surface Area हो गया पाई आर एल। आप देखते हैं टोटल Surface Area इसका, तो इसका जो टोटल Surface Area है वो क्या होगा, कर्व्ड Surface Area तो इसका पाई आर एल हो गया, पाई आर एल हो गया। ठीक है, अब नीचे यहाँ पर एक सर्कल है, ठीक है, तो टोटल Surface Area में हमारे पास ये सर्कल का एरिया भी इंक्लूड हो जाएगा, तो प्लस हो जाएगा यहाँ पर पाई आर स्क्वायर. तो इसमें से अगर मैं कॉमन लूँ पाई आर, तो ब्रैकेट में हमारे पास क्या बचा, एल प्लस आर, तो ये हो जाएगा हमारा टोटल Surface Area का फॉर्मूला कोन का। ठीक है, अब यहाँ पर जो है एल हमारा slant हाइट है। ठीक है, तो slant हाइट निकालने के लिए हमारे पास जो फॉर्मूला है L equal to under root R square plus H square. R किसको डिनोट कर रहा है, रेडियस को, और एच कर रहा है हाइट को। ठीक है, तो इससे हमारा एल आ जाएगा, मतलब कि slant हाइट। अब इसका वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है, volume of cone, वो होता है one by three pi R square H. तो हमारा जो volume of cone है वो one by three pi R square H हो गया है। अब कोन के वॉल्यूम में और cylinder के वॉल्यूम में क्या रिलेशन होता है वो देखते हैं। अगर हमारे पास एक cylinder है जिसकी हाइट एच है और कोन है और उसकी हाइट भी सेम है cylinder की हाइट के जितना, और दोनों का रेडियस भी सेम है, ठीक है, तो जो वॉल्यूम होगा हमारा cylinder का पाई आर स्क्वायर एच होगा, और जो कोन का वॉल्यूम होगा वन बाय थर्ड होगा इस cylinder के वॉल्यूम का, पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, तो ये चीज़ हमें याद रखनी है कि जो कोन का वॉल्यूम होता है वो वन बाय थर्ड होता है cylinder के वॉल्यूम के, जिसका रेडियस और हाइट सेम होगा सेम कोन के। अब इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन है, a cylinder and a cone have equal radii of their bases and equal height, show that their volume are in the ratio three is to one. हमें यहाँ पर एक cylinder और एक cone दिया हुआ है जिसकी हाइट और रेडियस इक्वल है। हमें ये शो करना है कि दोनों का जो volume का रेशो होगा वो थ्री इज टू वन का होगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो हमें क्वेश्चन में गिवन है कि दोनों की हाइट इक्वल है, तो हाइट ऑफ cone इक्वल है हाइट ऑफ cylinder के। ठीक है, तो दोनों की हाइट मैंने ले ली एच और दोनों का रेडियस भी इक्वल है, तो रेडियस ऑफ cone इक्वल हो जाएगा रेडियस ऑफ cylinder के, वो भी कितना है आर हो जाएगा। ठीक है, तो दोनों का रेडियस आर ले लिया मैंने और दोनों की हाइट एच ले ली। हमें दोनों के volume का रेशो निकालना है। ठीक है, तो रेशो कैसे निकलेगा, volume of cylinder अपॉन में volume of cone. ठीक है, तो volume होता है हमारे पास cylinder का, वो होता है पाई आर स्क्वायर एच और cone का होता है one by three pi r square h. दोनों का रेडियस भी सेम है और दोनों की हाइट भी सेम है। ठीक है, तो एच से एच कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर और पाई से पाई। तो हमारे पास अब क्या बचा, वन अपॉन में वन बाय थ्री, ये थ्री ऊपर आ जाएगा तो हमारे पास बचेगा थ्री अपॉन वन। तो रेशो क्या बचा हमारे पास, थ्री इज टू वन का। तो जो इन दोनों के volume का रेशो हो जाएगा वो क्या होगा, थ्री इज टू वन का। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, find curved surface area of a right circular cone whose slant height is ten centimetre and base radius is seven centimetre. तो हमें इस cone का जो रेडियस है वो दे रखा है सेवन सेंटीमीटर और जो slant height है मतलब कि एल जो है वो दे रखा है टेन सेंटीमीटर। हमें कर्व्ड Surface Area निकालना है, तो इसका जो सी एस ए होगा वो फॉर्मूला होता है पाई आर एल। तो पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven, R हमें दे रखा है सेवन और एल दे रखा है टेन। तो इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, two hundred and twenty centimetre square. तो ये हमारा कर्व्ड Surface Area हो गया इस cone का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a conical tent is ten metre high and radius of its base is twenty four metre. Find करना है हमें slant height of a tent. ठीक है, तो हमें यहाँ पर एक टेंट दे रखा है कोनिकल, जिसकी हाइट जो है, मतलब इसकी जो हाइट है वो दे रखी है हमें टेन सेंटीमीटर, टेन मीटर, और इसका जो रेडियस है वो दे रखा है हमें ट्वेंटी फोर मीटर। तो हमें इसकी slant height नहीं पता अभी, तो जो slant height है मतलब कि एल है वो कैसे निकलेगा, under root R square plus H square. तो यहाँ पर मैं वैल्यू रख देता हूँ। तो आर कितना है हमारा, आर है 24, तो 24 का स्क्वायर प्लस 10 का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, अंडर रूट 24 का स्क्वायर होता है 576 प्लस 100, तो हमारे पास एल आ गया अंडर रूट ऑफ 676 और ये होता है 26 का, तो 26 मीटर जो है वो हमारे पास एल आ गया है। ठीक है, अब हमें क्या निकालना है सेकेंड पार्ट में, cost of the canvas required to make the tent if the cost of 1 metre square canvas is 70 rupees. तो अब इस टेंट को बनाने के लिए जो कैनवास है उसकी कॉस्ट क्या दे रखी है, 1 मीटर स्क्वायर की, वो दे रखी है 70 रुपीज़। तो हमें बताना है टोटल कितनी कॉस्ट पड़ेगी इसकी। तो हमें क्या करना है, इसका कर्व्ड Surface Area निकालना है। ठीक है, तो सी एस ए वो होता है पाई आर एल होता है। ठीक है, तो हमारे पास पाई की वैल्यू है ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर कितना दे रखा है हमारे पास, रेडियस है हमारे पास 24 और इसकी जो एल है slant height वो है 26। ठीक है, तो अब क्या, तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 13728 अपॉन में 7 मीटर स्क्वायर। ये तो हमारा एरिया आ गया है, कर्व्ड Surface Area, लेकिन हमें क्या निकालना है, कॉस्ट निकालना है। 1 मीटर स्क्वायर की जो कॉस्ट है वो 70 रुपीज़ है। तो इसको क्या करेंगे, टोटल कॉस्ट के लिए हमारे पास टोटल कॉस्ट के लिए इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 13728 अपॉन 7 को 70 रुपीज़। तो ये आ जाएगा हमारा 10 बचा, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया 137280। तो ये आ गई हमारे पास कैनवस की टोटल कॉस्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the height and the slant height of a cone are 21 centimetre and 28 centimetre respectively, find the volume of the cone. हमें इस कोन की हाइट और slant height दिया हुआ है, हमें उसका वॉल्यूम निकालना है। ठीक है, तो हाइट हमें क्या दे रखी है, हाइट दे रखा है वो है 21 सेंटीमीटर और slant height मतलब कि एल जो है वो कितना दे रखा है 28 सेंटीमीटर। ठीक है, हमें इसका रेडियस तो पता नहीं है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसका रेडियस निकाल लेंगे। तो हमारे पास जो है रेडियस कैसे निकलेगा, हमारा एल स्क्वायर इक्वल टू होता है R square plus H square के। ठीक है, तो हमारा जो आर होगा वो कैसे निकलेगा, under root of L square minus H square. तो एल कितना दे रखा है, एल है हमारे पास 28, तो 28 का स्क्वायर माइनस 21 का स्क्वायर। तो इसे करेंगे सॉल्व, तो 28 का स्क्वायर होता है हमारे पास 784, तो अंडर रूट Seven eighty four minus twenty one का स्क्वायर होता है फोर फोर्टी वन, इन दोनों को माइनस किया तो आएगा हमारा थ्री फोर्टी थ्री, और इसका अगर स्क्वायर रूट निकालो तो हमारे पास क्या बचेगा, सेवन रूट सेवन बचेगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास रेडियस। अब हमें क्या निकालना था, इसका वॉल्यूम। तो वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है कोन का वो होता है one by three pi r square h. तो वन बाई थ्री पाई की वैल्यू होती है हमारे पास ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन, रेडियस क्या है सेवन रूट सेवन है, तो seven root seven into seven root seven, और हाइट कितनी है, हाइट दे रखी है ट्वेंटी वन, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो इससे कैंसिल हो गया, हमारे पास अब क्या बचा, थ्री से भी ये कैंसिल हो गया, तो ये तो इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास बचेगा twenty two into three four three, इसको मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास ये बचेगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँगा तो थ्री फोर थ्री को ट्वेंटी टू से, तो six eight six into six eight six, तो यह six four one carry five one carry seven, तो हमारे पास इसका वॉल्यूम क्या आ जाएगा, seven five four six centimetre cube. तो ये इसका वॉल्यूम हो गया हमारे पास कोन का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the height of a cone is 15 centimetre, if its volume is 500 pi centimetre cube then find the radius of the of its base. तो हमारे पास इस कोन की हाइट दे रखी है 15 सेंटीमीटर और उसका वॉल्यूम दे रखा है, रेडियस हमें फाइंड करनी है। तो हमारे पास जो इसका वॉल्यूम होता है, volume of cone, वो होता है one by three pi r square h, ठीक है। तो one by three pi r हमारे पास नहीं है तो आर स्क्वायर और एच कितना दे रखा है फिफ्टीन, किसके इक्वल है फाइव हंड्रेड पाई, ठीक है। तो पाई से पाई कैंसिल हो गया। अब हमारे पास क्या आएगा, आर स्क्वायर इक्वल टू हो गया फाइव हंड्रेड इंटू थ्री अपॉन में फिफ्टीन, तो थ्री से करा ये फाइव हो गया, ये वन और ये हंड्रेड, तो आर स्क्वायर हमारा हंड्रेड आ गया, तो आर कितना आ जाएगा टेन सेंटीमीटर। तो इस कोन का जो रेडियस है वो टेन सेंटीमीटर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है two cones have their height in the ratio one is to three and the radii of their bases in the ratio three is to one, find the ratio of their volume. हमें यहाँ पर दो कोन दिए हुए हैं जिनकी हाइट का रेशो दिया हुआ है हमें और दोनों की रेडियस का रेशो भी दिया हुआ है। हमें उन दोनों के वॉल्यूम का रेशो निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट वाला जो कोन है उसकी हाइट को मैं एच वन ले लेता हूँ और दूसरे वाले की हाइट को एच टू ले लेता हूँ, ठीक है। तो इसका रेशो दे रखा था हमें वन इस टू थ्री, तो एच वन हो गया हमारा वन एक्स और एच टू हो गया हमारा थ्री एक्स, और दोनों की रेडियस का रेशो भी दे रखा है, मतलब कि आर वन थ्री वाई हो गया हमारा और आर टू हो गया हमारा वन वाई, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, इसके वॉल्यूम का रेशो निकालना है, ठीक है। तो volume of first cone upon में volume of second cone, तब जाके इसका रेशो निकलेगा, ठीक है। तो वॉल्यूम का हमारा जो फॉर्मूला होता है वो होता है one by three pi R one square H one upon में one by three pi R two square H two. तो one by three pi, one by three pi cancel हो गया, तो हमारे पास ये बचा है। तो यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं, आर वन कितना दे रखा है थ्री वाई, तो थ्री वाई का स्क्वायर और एच वन कितना है वन एक्स है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है, नेक्स्ट क्या है आर टू, मतलब कि वन वाई का स्क्वायर और एच टू क्या है थ्री एक्स, तो इसको करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन वाई स्क्वायर एक्स और नीचे भी, नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री वाई स्क्वायर एक्स। तो वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल हो गया, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया और नाइन और थ्री को कैंसिल करूँगा तो हमारे पास क्या बचेगा थ्री अपॉन वन, तो इसका जो रेशो हो जाएगा थ्री इज टू वन का रेशो हो जाएगा।